दोस्तों, रेल विकास निगम लिमिटेड की बात करें तो आज स्टॉक के अंदर लोअर सर्किट लग गया। अब ये लोअर सर्किट इसीलिए लगा क्योंकि लगातार अपर सर्किट लगे थे, स्टॉक बहुत तेजी से दौड़ा था और उसके बाद में प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो गई। तो प्रॉफिट बुकिंग के जोर के दम पे तो यहाँ पे लोअर सर्किट लगना ही था। तो जैसे कि ऑलरेडी हमने कहा था कि प्रॉफिट बुक कर लेनी चाहिए, आपको पता होगा कि ऑलरेडी जो हमारा सैटरडे का वीडियो था उसमें भी कहा था कि कम से कम आपको फिफ्टी परसेंट तो प्रॉफिट बुक कर लेना ही चाहिए। अब जैसे कि ये लोअर सर्किट शुरू हुआ है तो कहाँ तक जाके रुकने वाला है, क्या इस समय फिर से खरीदारी का मौका बनेगा या फिर प्रॉफिट बुक करके निकल जाना चाहिए, क्या है आगे की संभावना जानने की कोशिश करेंगे। और दूसरी तरफ irfc की बात करें तो वहां पर भी गिरावट शुरू हो चुकी है। वैसे irfc इतना दौड़ा भी नहीं था, लेकिन rvnl के साथ में जिस तरह से इसमें दौड़ लगाई इसने, वैसे इसमें थोड़ी सी गिरावट की संभावना भी बनी है। लेकिन आगे की क्या संभावना है जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो दो बहुत बड़ी एक गेम चेंजर खबर निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। यहाँ पे सरकार ने बहुत बड़ा विजन बनाया है, आने वाले समय अगर ये सपना सच हो जाता है तो रेलवे के सेक्टर में एक आमूल परिवर्तन आएगा और ये सारे स्टॉक मल्टी बैगर बन सकते हैं। तो उस खबर को अच्छे से समझेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस समय रेलवे के इन स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्या ये बहुत महंगे हो गए या अभी भी बहुत सारे सस्ते हैं। इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बी एस ई सेंसेक्स की बात करें तो इस समय डेढ़ बजे के आसपास का टाइम है, sixty one thousand eight hundred forty two के स्तर पे आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। सेवेंटी सेवन पॉइंट की तेजी है, यानी तेजी कोई खास बड़ी नहीं है, पॉइंट वन थ्री परसेंट की तेजी है। अब कल जैसे कि सात सौ पॉइंट की शानदार तेजी देखी, उसके बाद में आज बाजार अपनी दिशा ढूंढ रहा है कि किस तरफ उसको जाना है और इस वजह से आपको एक तरह से फ्लैट टारगेट इस समय ट्रेड होता हुआ दिखाई देगा। rvnl की बात करें, स्टॉक की शुरुआत फ्लैट हुई, यानी वन हंड्रेड थर्टी फाइव पर शुरुआत हुई, जो क्लोजिंग थी कल की। इंट्राडे में आप देख सकते हो लो लगा वन हंड्रेड ट्वेंटी एट का, लेकिन उसके पहले वन हंड्रेड थर्टी सेवन का इसने थोड़ा सा हाई भी बताया, लेकिन बाजार खुलते ही यहाँ पे दबाव देखने को मिला और आप देख सकते हो कि अंत में लोअर सर्किट लगा क्योंकि बहुत ज़्यादा बिकवाली हो रही है इस समय, लोगों का बहुत ज़्यादा प्रेशर है इस पर। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है जिसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। ये जो खबर निकल के आ रही है कि इंडिया, यूएस, सऊदी अरेबिया और यूएई मिलके एक joint develop railway infrastructure project आगे बढ़ाने की शुरुआत करने जा रहे हैं, यानी ये पूरे देशों के बीच में एक लिंक होगा, ये रेलवे का एक बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होने वाला है और ये अगर सपना सच हो जाता है तो बहुत बड़ी क्रांति आ सकती है रेलवे के इस सेक्टर में। अब देखो जो रिपोर्ट है वो कह रही है कि इस रिपोर्ट पर अगर भरोसा करें तो यूएसए, सऊदी अरेबिया, यूएई और इंडिया आने वाले समय एक जॉइंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने जा रहे हैं गल्फ और अरब कंट्रीज़ के बीच में वाया रेलवे नेटवर्क। और इसके अलावा देखें तो इंडिया भी जुड़ेगा शिपिंग लेंस के माध्यम से, यानी जो समुद्र में है उसके लिए भी अलग से आप शिपिंग लेंस बनाई जाएगी, उसके बाद में सीधा रेलवे ट्रैक से ये सारी की सारी गल्फ कंट्रीज़ को कनेक्ट किया जाएगा इंडिया के थ्रू। और ये बहुत बड़ा विजन दिखाई दे रहा है इस समय।
आप देख सकते हो दी जो ये जो प्रपोजल है ये जो रखा गया है जिसमें आपने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यानी एनएसए की तरफ से, जिसमें ये सब कंपनियों की मीटिंग हुई, जिसमें सऊदी अरेबिया और इन सब कंट्रीज ने मिलकर फैसला किया कि आने वाले समय में रेलवे का एक बहुत बड़ा नेटवर्क बिछाया जाए। तो रेलवे के माध्यम से सारी गल्फ कंट्री को कनेक्ट करने का ये बड़ा सपना है और सी पोर्ट्स के माध्यम से इंडिया को भी कनेक्ट किया जाएगा गल्फ कंट्रीज़ के थ्रू। और ये आने वाले समय में देखें तो इसका एक बहुत बड़ा एक नेटवर्क खड़ा होने वाला है जो आने वाले समय में बहुत सारे परिवर्तन लाते हुए दिखाई देगा। इससे पहले देखो 18 महीने पहले ही ट्वेल्व यू टू का एक आप देखो मीटिंग हुई थी जिसमें इंडिया, इसराइल, यूएस और यूएई ने भाग लिया था और ये फोरम इस्टेब्लिश किया गया था 2021 में, जिसमें ये इस तरह से डिस्कशन किया गया कि किस तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट के माध्यम से पूरे मिडिल ईस्ट को कनेक्ट किया जाए। और आप देख सकते हो इसमें अब दो कदम आगे बढ़ चुके हैं। अगर ये बड़ा सपना सच हो जाता है तो आने वाले समय इंडिया के लिए बहुत सारे तरक्की के द्वार एक साथ खुल जाएंगे। और वैसे भी ग्रीन हाइड्रोजन का यहाँ पे एक तरह से देखिए हब बनने जा रहा है, उसका बेनिफिट सीधा इंडिया को मिलने वाला है और यहाँ से आराम से उस रेलवे ट्रैक के माध्यम से इस ग्रीन हाइड्रोजन को एक्सपोर्ट किया जा सकता है दूसरी मिडिल ईस्ट कंट्री में। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। Ministry of housing and urban affairs और साथ में मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जॉइंटली एक एमओयू साइन किया जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी के साथ में। और ये डल आप देखिए दोनों मिलके वर्ल्ड क्लास के स्टेशन बनाएंगे हाई स्पीड ट्रेन के लिए। आप देख सकते हो जो अहमदाबाद से मुंबई के लिए जो हाई स्पीड रेल ट्रैक बना है उसके लिए जो स्टेशन है उनको भी वर्ल्ड क्लास का बनाया जाना है। और इसके लिए जापान की कंपनी के साथ में बिजनेस कोलैबोरेशन किया गया है, जिसमें आप देख सकते हो कि साबरमती और सूरत स्टेशन होंगे गुजरात के अंदर, इसके अलावा विरार और थाने स्टेशन होंगे महाराष्ट्र के अंदर। तो इस रूट के अंदर लगभग देखें तो जो ट्वेल्व स्टेशन होंगे जिसमें सूरत, विरार और थाने स्टेशन को ग्रीन फील्ड कहा जाएगा और साबरमती स्टेशन है वो ब्राउन फील्ड होगा। तो उस तर्ज पे इसको डेवलप किया जाएगा। और ये देखते तो काफ़ी बड़ा विजन है। तो इस हिसाब से देखें तो लग रहा है कि इस सेक्टर में बहुत सारा अभी निवेश आने वाला है और ऐसे में आने वाले ये सेक्टर में बहुत ज़बरदस्त तेज़ी का दौर भी शुरू होगा। rvnl की बात करें तो इसके जो प्रोजेक्ट अगर आप देखेंगे तो कंपनी रेलवे के हर तरह के इंफ्रा प्रोजेक्ट करती है। कंपनी आप देख सकते हो मुंबई और गुजरात के अंदर देखें तो बहुत सारे मेट्रो के प्रोजेक्ट कंपनी कर रही है। इसके अलावा वंदे भारत ट्रेन के निर्माण में इसका एक बहुत बड़ा योगदान है। काफ़ी बड़ा ऑर्डर मिला करीब 200 वंदे भारत ट्रेन बनाने का, और इस वजह से ये कंपनी का कारोबार यहाँ पे रुकने वाला तो बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है। और आप देख सकते हो कि स्टॉक पिछले 2023 की बात करें स्टॉक लगभग डबल हुआ है, काफ़ी ज़बरदस्त लोगों को रिटर्न दे चुका है। और इसमें सबसे जो बड़ी बात निकल के आ रही है कि यहाँ पे आने वाले समय ये प्रॉफिट बुकिंग के बाद स्टॉक फिर से दौड़ने के लिए तैयार हो जाएगा, क्योंकि स्टॉक यहाँ पे रुकने वाला नहीं है। सबसे बड़ी बात है कि सिर्फ पिछले पाँच साल में देखिए स्टॉक ने सिक्स हंड्रेड एट परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया है स्टॉक के अंदर, जिसने भी निवेश किया है उसको बहुत ज़बरदस्त रिटर्न मिला है और इसका जो परिणाम है बेहतर दिखाई दे रहा है। आप देखिए इसकी ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है, आने वाले दो हज़ार छब्बीस तक इसकी ऑर्डर बुक बिल्कुल पूरी तरह से पैक है और जिस तरह से लगातार ये बड़े ऑर्डर है ये आने वाले समय स्टॉक कमाल कर सकता है। तो ऐसे में ये थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग तो हो रही है, आपको भी मौका मिले प्रॉफिट बुक करें, लेकिन जैसे ही नीचे मौका मिले इसमें खरीदारी आपको करनी चाहिए। नहीं आप देख सकते हो कि इसमें 110 के आसपास आराम से खरीदारी इसमें की जा सकती है। उसके पहले भी अगर मौका मिले तो थोड़ा सा खरीदारी करें, लेकिन कम से कम 110 का इंतजार करें, उस लेवल पे आप अच्छे से खरीदारी कर सकते हैं। लेकिन ये बात भी ध्यान रखना है कि 100 का सपोर्ट टूटा तो स्टॉक फिर से 90 तक भी जाने की संभावना बनेगी और इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके डिप में खरीदारी जरूर करें। एक लंबी रेस का घोड़ा है। एक बार हम इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 131 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो 128 तक स्टॉक जाएगा और नीचे गया तो 121 तक जा सकता है। पॉजिटिव माहौल बना तो 141 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार किया तो 147 तक स्टॉक जाएगा और ऊपर गया तो फिर 151 तक जा सकता है। तो ये बस इस हिसाब से आप अपने स्ट्रेटेजी बना सकते हैं। चलते हैं irfc की तरफ। 33.50 पर स्टॉक है इस समय, जहाँ पे 3.87% की गिरावट देखने को मिल रही है। और आप देख सकते हो कि स्टॉक आज पॉजिटिव शुरुआत हुई थी, कल की क्लोजिंग 34.85 पर थी, 35.25 पर शुरुआत की, लेकिन फिर गिरावट का माहौल बना। अब आप देख सकते हो कि स्टॉक ये भी काफ़ी अच्छा दौड़ा है। पिछले एक साल में 54% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया स्टॉक और छः महीने में इसने 33% का शानदार रिटर्न दिया। सिर्फ वन मंथ की भी बात करें स्टॉक ने 21% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, लेकिन अब यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो चुकी है। यहाँ पे देख सकते हो कि market expert Anuj Gupta IIFL securities की तरफ से उन्होंने बाइक की रिकमेंड की हुई है। उन्होंने रेलवे के दो स्टॉक में दाव लगाने के लिए कहा, जिसमें आप देख सकते हो irfc के लिए उन्होंने 48 का टारगेट यहाँ पे डिसाइड किया और जिसमें आपको 29 के स्टॉप लॉस के साथ में आपको irfc में निवेश की सलाह दी गई है। इसके अलावा अगर आप देखें तो यहाँ पे आप इरकॉन इंटरनेशनल में भी निवेश कर सकते हैं। आपको टारगेट 105 का दिया गया और स्टॉप लॉस आपको 77 का लगाना है। तो ये दो रेलवे के स्टॉक के लिए यहाँ पे सजेशन निकल के आ रहा है। इसके अलावा अगर irfc की बात करें तो बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और आप ये समझ ही सकते हो कि इसका जिस तरह से बिजनेस बढ़ रहा है उस हिसाब से इन्होंने डिसीजन भी लिया है। अब अपने नए यहाँ पे एम्प्लॉयज़ को भर्ती भी किया जा रहा है। यहाँ पे इन्होंने अपने जो सीएमडी थे अमिताभ बनर्जी, उनको भी टर्मिनेट किया है। उसकी जगह पे आने वाले इसमें एक नए सीएमडी जो आराम से इस कारोबार को तेज़ी से आगे लेके जा पाएंगे। सबसे बड़ी बात है कि जैसे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बढ़ेंगे वैसे ही फाइनेंस कंपनी का कामकाज बढ़ने वाला है और इसीलिए irfc दौड़ेगा। और अभी इसने इतनी दौड़ लगाई भी नहीं जितनी rvnl लगाई है, तो इसमें जैसी मौका मिले आपको खरीदारी करनी चाहिए। इसकी रेटिंग बहुत अच्छी है, आप देख सकते हो मास्टर रेटिंग 5 स्टार में से 3 स्टार की रेटिंग है, लेकिन इसकी ईपीएस स्ट्रेंथ 5 स्टार में से 4 स्टार की रेटिंग है जो बहुत ही शानदार है। इसके अलावा इसकी बायर डिमांड अगर देखें तो 5 स्टार में से 5 स्टार की रेटिंग निकल के आ रही है। इसकी प्राइस स्ट्रेंथ देखें तो 5 स्टार में से 4 स्टार की रेटिंग है। इसके अलावा ग्रुप रैंक के मामले में 5 स्टार में से 2 स्टार की रेटिंग, कुल मिलाकर इसकी रेटिंग अच्छी है, जो इशारा करे कि इसमें आपको इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए। तो एक लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश का जरिया बनता है। लेकिन इस समय जब गिरावट का माहौल बना थोड़ा सा वेट कर ले, एक बार स्टॉक को सेटल होने दे, फिर इसमें खरीदारी की सोचे। वैसे ये स्टॉक इतना दौड़ा नहीं है जहाँ पे ज़्यादा गिरावट की संभावना बने, लेकिन rvnl में जरूर यहाँ पे थोड़ी गिरावट अभी बाकी है क्योंकि स्टॉक लगातार दौड़ा है। तो ये स्टॉक बहुत अच्छे है, दोनों मल्टीबैगर बनने वाले आगे जाके भी आपको अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। इनमें एक लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश को बनाए रख सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस एक बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.